Hi, how are you all. तो आज की जो वीडियो है वो Banking & Insurance Law पे है और उसके अंदर भी जो टॉपिक है वो है Principles of Lending. काफ़ी अच्छा टॉपिक है कि जब बैंक लोन देता है, जब बैंक पैसे लेंड करता है मार्केट में किसी को, इंडिविजुअल को, फर्म को, किसी, किसी भी व्यक्ति को या किसी कंपनी को, तो उनके क्या प्रिंसिपल्स होते हैं, किस तरीके से, क्या चीज़ों को वो मद्देनज़र रखते हैं जब वो पैसे को लेंड करते हैं, अपने ही पैसे को लोन देते हैं सामने वाले व्यक्ति को। ठीक है, तो Banking and Law, अ, जो ये सब्जेक्ट है इंटरेस्ट के ऊपर है कि कहीं व्यक्तियों का इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में अपने ही लॉ कॉलेज के अंदर इंटरेस्ट होता है तो वो इस सब्जेक्ट को ऑप्ट करते हैं। जैसे मैं जिस कॉलेज में हूँ वहाँ पर, यहाँ पर Banking and Law as a optional subject है। तो इंटरेस्ट की बात है, अगर आपको अच्छा लगता है तो बहुत अच्छी बात है, पर मेरा ये मानना है कि अगर नहीं भी अच्छा लगता तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसकी नॉलेज हमें होनी चाहिए, क्योंकि Banking एक ऐसा सेक्टर है जिसे हम लाइफ टाइम अवॉइड नहीं कर सकते। और आप एक अच्छा कमाने वाले व्यक्ति हैं और ना कमाने वाले व्यक्ति हैं, वो मैटर नहीं करता, आपका कहीं ना कभी बैंक से कोई ना कोई रिलेशन ज़रूर बनेगा। तो बस यही है आपसे उम्मीद कि चीज़ों की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो हमारा जो टॉपिक है वो है Principles of Lending, कि पैसा लेंड करते समय क्या प्रिंसिपल्स बैंक अपनी नज़र में रखता है। तो सबसे पहले जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेजर पोर्शन जो होता है बैंक फंड का, बैंक का जो पैसा होता है वो किस तरीके से जनरेट होता है, या तो वो पहली चीज़ होती है गिविंग लोन्स। तो जो मेजर पोर्शन है बैंक का, बैंक्स फंड का, वो जनरेट होता है लोन्स देकर या एडवांसेस। तो however the business of lending is not free from risk. ठीक, a banker while lending money needs to be very cautious and has to follow some sound principles of lending. Okay, before we talk about the principles of lending, हम लोग हमें सबसे पहले सिक्योरिटी के बारे में जानना चाहिए कि सिक्योरिटी क्या होती है, क्योंकि बिना सिक्योरिटी के कोई भी लोन बैंक नहीं देता है। हालाँकि अनसिक्योर्ड लोन्स भी होते हैं, वो एक अलग टॉपिक है, पर सिक्योर्ड लोन्स भी होते हैं जो बहुत बड़ा टॉपिक है। ठीक है, तो एडवांसेस जो होते हैं, बैंक जो एडवांसेस देता है वो बहुत सिक्योर्ड होते हैं और अनसिक्योर्ड होते हैं। ठीक है, तो सिक्योर्ड एडवांसेस क्या होते हैं? सिक्योर्ड एडवांसेस ये होते हैं जहाँ पर आप some kind of security is kept by bank. आप अगर लोन लेने आते हैं बैंक के पास में, तो बैंक आपकी कोई सिक्योरिटी, आपकी कोई भी प्रॉपर्टी, किसी भी चीज़, आपकी दुकान के कागज़, आपकी कोई गोल्ड, ऐसी चीज़ों को एज अ सिक्योरिटी अपने पास में रखता है कि अगर आप उनका पैसा फ्यूचर में नहीं लौटाते हैं तो उस सिक्योरिटी को के साथ में वो छेड़छाड़ तो नहीं, उस सिक्योरिटी के साथ में या तो वो उसे बेचकर आपसे अपना पैसा वापस रिफंड करा सकते हैं आपसे, और आप इसके लिए कुछ नहीं कर सकते। तो यहाँ पे इन्हें सिक्योर्ड लोन्स कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर सिक्योरिटी बैंक आपके पास अपने, आपकी जो कोई भी प्रॉपर्टी है उसे अपने पास में एज अ सिक्योरिटी रखता है कि हाँ ये व्यक्ति मेरे पास में वापस आएगा और अपना लोन चुकाएगा, और जिस दिन भी वो व्यक्ति लोन चुकाता है मैं उसकी सिक्योरिटी उसे वापस कर दूंगा। ये सिक्योर्ड लोन्स होते हैं। और सिक्योरिटी दो तरीके की होती है, टेंजिबल और इंटेंजिबल। ठीक है, तो value of the security can be less than the amount of advance.
जो वैल्यू होती है उस सिक्योरिटी की, मान लीजिए आप एक कार खरीदने गए, ठीक है, और आपसे एक सिक्योरिटी मांगी, तो आपने अपना घर जो था बीस लाख का, वो अपनी घर की जो पेपर्स थे उस पेपर्स को आपने वहाँ सबमिट करा एज अ सिक्योरिटी, तो वो आपकी कार की कीमत से ज़्यादा भी हो सकते हैं आपकी जो सिक्योरिटी है, और कम भी हो सकती है। हालांकि ऐसा कोई पर्टिकुलर मेथड नहीं है कि जो है कि आपको हमेशा सिक्योरिटी ज़्यादा ही रखनी है। आप सिक्योरिटी जो आप चीज़ जिस जितना आपने लोन लिया है उसके उससे कम भी हो सकती है आपकी सिक्योरिटी की वैल्यू, ठीक है। बट एक margin needs to be maintained, the margin must be adequate, okay. तो अब जो बात है कि the security can be resold और यूज्ड बाय क्रेडिटर, ठीक है। तो सिक्योरिटी जो है बैंक के पास में, वो बैंक उसे सोल्ड भी कर सकता है और क्रेडिटर मतलब जो बैंक आपका क्रेडिटर है और आप डेटर हैं, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर बैंक उस जो सिक्योरिटी है, अगर आप लोन देने में असमर्थ होते हैं, आप डिफ़ॉल्ट करते हैं, तो आपका जो सिक्योरिटी है वो बैंक यूज़ भी कर सकता है, इनकेश कर सकता है कि पैसे के थ्रू, मतलब पैसे में बेच सकता है, उससे अपना पैसा वापस ले सकता है, ठीक है। अगर आप ये चीज़ याद रखना, ऐसा नहीं कर सकता बैंक जब तक आप डिफ़ॉल्ट नहीं करते बैंक का पैसा चुकाने में, ठीक है। तो अब हम हमारे एक्चुअल टॉपिक पे आते हैं, जिस टॉपिक के ऊपर ये वीडियो बननी चाहिए थी कि Principles of Lending क्या होते हैं। तो प्रिंसिपल्स जो भी होते हैं लेंडिंग के, वो हमेशा गुड होने चाहिए। गुड मतलब प्रिंसिपल्स ऑफ गुड लेंडिंग कहा जाएगा, हमेशा Principles of Lending नहीं कहा जाएगा। कि जो पैसा बैंक दे रहा है आपको वो वापस आएगा, इतनी अच्छी तरीके से बैंक उसे लेंड करेगा। मतलब हर किसी राह चलते व्यक्ति को बैंक पैसा नहीं देता, तो बैंक की भी कुछ प्रोसीजर्स होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं। अगर वो रूल्स आप सेटिस्फाइड करते हैं तब बैंक आपको पैसा लेंड करता है। तो इसे गुड लेंडिंग कहा जाता है, क्योंकि बैंक इतनी सारी चीज़ें वेरीफाई करता है मार्केट में और फिर उस व्यक्ति को लोन देता है, जिससे बैंक को आशाएं होती हैं, उम्मीदें होती हैं कि उसका पैसा वापस रिटर्न आएगा, ठीक है। तो दो तरीके के प्रिंसिपल्स होते हैं। सबसे पहला होता है बेसिक प्रिंसिपल्स, ठीक है, और दूसरी तरफ होते हैं जनरल प्रिंसिपल्स। तो अभी हम जनरल प्रिंसिपल्स को साइड में रखते हैं, इसे बाद में समझते हैं। पहले आते हैं बेसिक प्रिंसिपल्स पे। बेसिक प्रिंसिपल्स तीन तरीके के होते हैं जिनको बैंक अपनी नज़र में रखता है, जिसको बैंक सबसे ज़्यादा समझता है। पहली होती है सेफ्टी, दूसरी लिक्विडिटी, तीसरी प्रॉफिटेबिलिटी। तो पहले सेफ्टी पर आते हैं कि पहला जो प्रिंसिपल है बेसिक्स के अंदर वो है सेफ्टी। तो बैंक जब भी पैसा लेंड करता है कंज्यूम जो बैंक कस्टमर को, तो सबसे पहले बैंक ये देखता है कि उसका पैसे की जो पैसा वो लेंड करने जा रहा है क्या वो सेफ है, क्या वो वापस रिटर्न आ सकता है। जो बोरोवर है, यानी कि आप मैं कोई भी व्यक्ति, वो उसकी कैपेसिटी है क्या वो पैसा को पे बैक कर सकता है वापस, ओके। दूसरी चीज़ वो ये देखता है कि क्या जो सामने वाला व्यक्ति है वो विलिंग है to pay back the money.
कैपेसिटी किस तरीके से डिटरमाइन होती है? कैपेसिटी डिटरमाइन होती है जैसे आपकी कैपेसिटी, मेरी कैपेसिटी, किसी भी व्यक्ति की कैपेसिटी बैंक डिसाइड कैसे करता है, ये भी सेफ्टी के अंदर आता है कि बैंक हमारे टेंजिबल असेट्स देखता है। सबसे पहले हमारे टेंजिबल असेट्स देखता है कि मेरे पास में कितने व्हीकल्स हैं, मेरे पास में क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, ठीक है। और साथ-साथ बैंक ये देखता है कि अब मेरा कैरेक्टर कैसा है, क्या मैं पास्ट में मैंने कभी किसी और बैंक से लोन लिया या बैंक लिया तो मैंने उसे चुकाया टाइम पर, मेरी क्रेडिट रेटिंग कैसी है। तो सबसे पहले तो टेंजिबल असेट्स और दूसरी तरीके से कि willingness to pay back depends upon your character. Character पे डिफाइन होता है कि अगर बैंक को पैसा देना है तो ये दो चीज़ों को बैंक सबसे पहले एनालाइज करता है। पर हालांकि काफ़ी डिफ़िकल्ट है एनालाइज करना कि क्या किसी व्यक्ति का इंटेंशन है, तभी तो हालांकि कितने लो-, लोन डिफ़ॉल्ट में आ जाते हैं, एनपीए हो जाते हैं बैंक के असेट्स। तो सबसे पहले ना यही समझाना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी चीज़ें ना ये जो एनालाइज करना होता है काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है, क्योंकि हम किसी का इंटेंशन नहीं जान सकते कि उसे वो इंटेंशन रखता है पैसे को पे बैक करने में। पर हम एक अंदाज़ा, एक अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं कि वो पैसा दे सकता है या नहीं। हालांकि ये भी हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं होता, पर ये सब हम कैसे पता कर सकते हैं उसके पास रिकॉर्ड्स को देख के, जो मैंने बताया आपको कि जो पर्सन है, the person must be a person of good integrity, good character and reputation. Okay, जो दूसरी चीज़ है वो है लिक्विडिटी। हम लिक्विडिटी पे आते हैं कि लिक्विडिटी क्या होती है। तो गुड्स और कमोडिटीज़ जो होती हैं वो इजीली मार्केटेबल होती हैं as compare to buildings and specialised plants. Plants मतलब फैक्ट्रीज। ओके, अब banker can easily sell goods. एक बैंकर आसानी से गुड्स बेच सकता है, कमोडिटीज़ बेच सकता है, अपना पैसा रिकवर कर सकता है, but selling buildings to recover loan is not that easy. तो बैंक जो गुड्स जो सिक्योरिटी लेता है उनकी लिक्विडिटी चेक करता है। तीसरी चीज़ होती है प्रॉफिटेबिलिटी, कि बैंक कोई सोशल इंस्टीट्यूशन नहीं है। ये बात हमेशा याद रखना कि कोई भी बैंक जो आपके शहर में है, किसी भी बैंक में आपका अकाउंट है, वो कोई सोशल इंस्टीट्यूशन नहीं है, वो आपका फ़ायदा करने के लिए नहीं है कि आप सेविंग अकाउंट खोल रहे हैं तो उस पर वो ब्याज दे रहा है आपको। नहीं, बैंक भी एक बिजनेस इंस्टीट्यूशन है, ठीक है, प्रॉफिट अर्निंग इंस्टीट्यूशन है। उनका भी मेन जो मोटिव है वो प्रॉफिट अर्न करना है, क्योंकि बैंक का भी मेन काम होता है to pay salary to its own employees, ठीक है। यहाँ पर बैंक में जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उनको भी बैंक सैलरी पे करता है, तो बैंक एक सोशल इंस्टीट्यूशन नहीं है। अगर वो प्रॉफिट इंस्टीट्यूशन नहीं होगा तो वो इतने सारे एम्प्लॉयज़ को सैलरी पे नहीं कर सकता। So before granting a loan to a borrower, bank must ensure that it will generate profit, ठीक है। But according to the sound principles of lending, ये सेफ नहीं है to sacrifice safety and liquidity for the sake of higher profitability. Okay, तो प्रॉफिटेबिलिटी को भी समझा जाता है, मद्देनज़र रखा जाता है।
पर ये सेफ नहीं है कि हम सेफ्टी और लिक्विडिटी को सेक्रीफाइस कर दें और सिर्फ प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर नज़र रखें। जैसे कि का, काफ़ी बड़े बड़े व्यक्तियों के अभी एग्जाम्पल्स आते हैं, नीरव मोदी जैसे लोग जो इतना सारा पैसा लेकर चले जाते हैं, जहाँ पर बैंक ने सेफ्टी और लिक्विडिटी का तो कुछ सोचा नहीं, सिर्फ प्रॉफिटेबिलिटी सोचा कि इतने बड़े व्यक्ति को हम इतना सारा लोन देंगे तो कितना प्रॉफिट होगा हमारे बैंक का, और आज वो प्रॉफिट नहीं हुआ, वो सारे एनपीए हो गए, नॉन प्रॉफिटेबल असेट्स। तो ये जो तीन चीज़ें हैं ना, बैंक सबसे पहले दिमाग में रखता है, ये बेसिक प्रिंसिपल्स होते हैं लेंडिंग के, सेफ्टी, लिक्विडिटी, तीसरी प्रॉफिटेबिलिटी। तो जो दूसरी तरीके की लेंडिंग के प्रिंसिपल्स हैं, जो है जनरल Principles of Lending, उसके अंदर भी काफ़ी सारे टाइप्स हैं, जैसे कि बेसिक प्रिंसिपल्स में थे। तो पहला है पर्पस ऑफ लोन, कि बैंक सबसे पहले ये जानता है, ये ये समझता है कि क्या पर्पस है सामने वाले व्यक्ति का लोन लेने के लिए, ठीक है। तो अगर आप आपकी कार के लिए लोन लेने जा रहे हैं तो बैंक मानता है, बैंक समझता है कि कार की आपको ज़रूरत होगी, ये पर्पस है, इसीलिए आप लोन ले रहे हैं, क्योंकि आप एक कार कैश में नहीं ले पा रहे हैं, आपको एक कार को लेना है, आपके घर में ज़रूरत है उस चीज़ की, तो ये पर्पज़ है आपका कार लेने का। तो पर्पज़ ऑफ लोन में बस इतनी ही सारी चीज़ें हैं कि लोन जब बैंक ग्रांट करता है तो बैंक इंक्वायरी करता है और रीज़न पूछता है आपसे उन फॉर्म्स के अंदर कि क्या रीज़न है आपका कि आपको लोन की ज़रूरत पड़ गई। तो आपका जो रीज़न है वो हमेशा जेन्युइन होना चाहिए, ठीक है। और बैंक उस रीज़न से सेटिस्फाइड होना चाहिए कि इस जो पर्टिकुलर कस्टमर है बैंक का, उसको लोन की सच में ज़रूरत है। दूसरा है प्रिंसिपल ऑफ सेफ सिक्योरिटी, ठीक है। सिक्योरिटी जैसा मैंने बताया दो तरीके की होती है, सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड। बैंक जनरली हमेशा सिक्योर्ड लोन्स ही प्रोवाइड करता है कस्टमर्स को, ठीक है। तो जो बैंक की सिक्योरिटी होती है, जो आप बैंक की सिक्योरिटी नहीं, जो सिक्योरिटी आप बैंक को देते हैं, ठीक है, जो बैंक के लिए सिक्योरिटी और आपके लिए आपकी प्रॉपर्टी है, तो बैंक के लिए जो सिक्योरिटी है उसकी वैल्यू हमेशा इनफ होनी चाहिए कि वो बैंक अगर आप कभी डिफ़ॉल्ट करें इन फ्यूचर अपना लोन पे करने में, मैं आप मैं डिफ़ॉल्ट करूँ, आप पर्टिकुलरली अपने ऊपर ये सारी चीज़ें मत लेना, मैं सिर्फ एग्जाम्पल के लिए दे रहा हूँ कि अगर सामने वाले व्यक्ति कभी डिफ़ॉल्ट करे लोन देने के लिए, तो यहाँ पर वो जो सिक्योरिटी है वो इनफ हो रीपे करने के लिए लोन। तीसरी चीज़ है कि नेशनल इंटरेस्ट और सिक्योरिटी के लिए एक प्रिंसिपल ये भी है कि principle of national interest and security, कि जो जब बैंक है लोन ग्रांट करने से पहले हमेशा अपने दिमाग में नेशनल इंटरेस्ट रखता है, ठीक है। नेशनल इंटरेस्ट मतलब इकोनॉमिक एडवांटेज होना चाहिए, जो लोन बैंक सामने वाले कस्टमर को प्रोवाइड कर रही है उससे कोई ना कोई एक्स वाई जेड एक इकोनॉमिक एडवांटेज मिलना चाहिए कंट्री को, ठीक है। उससे कंट्री डूबनी नहीं चाहिए, उसकी इकोनॉमी माइनस में या नेगेटिव नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर all in all the banks must maintain the financial status of the country. चौथी चीज़ है कि principle of diversification of risk, कि जो रिस्क है वो पैसा देने में बहुत है। आप अपना पैसा कभी किसी तीसरे व्यक्ति को देंगे तो आप भी रिस्क एनालाइज करेंगे, क्या वो आप व्यक्ति आपका पैसा देगा नहीं देगा, देगा तो कितने टाइम पर देगा। तो यहाँ पर ना क्वेश्चन ऑफ मनी जब भी जिस जगह आ जाता है ना, वहाँ पर रिस्क हमेशा होती है। जहाँ पैसा है वहाँ रिस्क है। जो स्कैम 1992 का डायलॉग है, तो रिस्क है तो रिस्क है, ठीक है। तो when the bank grants any loan there exist a risk of non payment of the amount.
तो जो बैंक है वो डाइवर्सिफाई करता है रिस्क को कि जो लोन अगर कभी बहुत ज़्यादा अमाउंट का, वेरी हाई अमाउंट का अगर कोई लोन है तो बैंक उसके इक्वल्स में या उसके प्रपोर्शनल में ही सिक्योरिटी लेता है सामने वाले व्यक्ति से कि अगर इन केस वो सामने वाला व्यक्ति डिफ़ॉल्ट करता है तो बैंक के पास में उसकी सिक्योरिटी होनी चाहिए कि बैंक उसको बेचे या उसका यूज़ ले, उसे ऑक्शन में दे और अपना पैसा रिकवर करे। ठीक है, ये है चौथा principle. That's all for this video. Thank you and have a nice day.